Hello friends, welcome to my channel Jiojeevan. आप सभी का मेरे चैनल Jiojeevan पर हार्दिक स्वागत है। आज का ये वीडियो बहुत ही खास है। आज के इस वीडियो में रुद्राक्ष के विषय में बहुत अधिक महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी गई हैं। एक से इक्कीस मुखी रुद्राक्ष के चमत्कारी फायदे क्या होते हैं, आप इन्हें किन परिस्थितियों में धारण कर सकते हैं और ये किन किन चीज़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकते हैं। अगर आपको इसी तरीके की और जानकारियाँ मेरे चैनल के द्वारा चाहिए तो कृपया मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो आइए जानते हैं रुद्राक्ष के विषय में। रुद्रधन अक्ष अर्थात भगवान शिव के नेत्र, कहीं कहीं शिव के नेत्र से प्रकट हुए अश्रुपात से रुद्राक्ष की उत्पत्ति मानी गई है। कहानी कुछ भी हो, परंतु इसमें तनिक संदेह नहीं कि रुद्राक्ष एक विशेष प्रकार के वृक्ष से निकला हुआ फल है, जिसे धारण करने से शरीर पर वैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है। इसमें एक विशेष प्रकार का चुंबकीय तत्व एवं रसायन विद्यमान होता है, जो शरीर के अंदर पैदा होने वाली नेगेटिव एनर्जी को समाप्त करता है। तो आइए शुरू करते हैं एक मुखी रुद्राक्ष से। एक मुखी रुद्राक्ष बहुत ही दुर्लभ रुद्राक्ष माना जाता है। इसकी प्राप्ति से आध्यात्मिक सुख एवं शांति प्राप्त होती है। इसे पहन लेने मात्र से दिल की बीमारी सहित अनेक प्रकार के कष्टों का दमन हो जाता है। जो इसे धारण करता है उसकी मन की सभी इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं। भगवान शिव की कृपा से ही यह एक मुखी रुद्राक्ष धारण करने का व्यक्ति को अवसर मिलता है। इसे धारण करने के पश्चात व्यक्ति में एक अलग प्रकार की एनर्जी मिलती है। दो मुखी रुद्राक्ष से धन धान्य, संतान और पवित्र जीवन की प्राप्ति होती है। अगर दो मुखी रुद्राक्ष पति पत्नी धारण करते हैं तो उनके बीच होने वाली कलह भी समाप्त हो जाती है। यह भी एक दुर्लभ रुद्राक्ष के श्रेणी में आता है। तीन मुखी रुद्राक्ष। तीन मुखी रुद्राक्ष अग्नि देवता का प्रतिनिधित्व करता है। सूर्य की प्रतिकूलता से उत्पन्न सभी दोषों का निवारण तीन मुखी रुद्राक्ष करता है। तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करने से मनुष्य के जन्म जन्मांतर के चक्र से मुक्त होकर वह मोक्ष की प्राप्ति करता है। इसे धारण करने से पेट और यकृत की बीमारियां भी दूर होती हैं। चार मुखी रुद्राक्ष। चार मुखी रुद्राक्ष के अधिपति ब्रह्मा जी हैं। इसको धारण करने से स्मरण शक्ति, मौखिक शक्ति और व्यवहार चतुरता का विकास होता है। बुद्धि का भी विकास इसे धारण करने के बाद होता है। पांच मुखी रुद्राक्ष। पांच मुखी रुद्राक्ष रुद्र कालाग्नि का प्रतिनिधित्व करता है। इसको धारण करने से मन में शांति प्राप्त होती है। गुरु ग्रह की प्रतिकूलता से उत्पन्न सभी दोषों का यह निवारण भी करता है। उच्च रक्तचाप या रक्तचाप होने पर भी इसे आप धारण कर सकते हैं। दिल के रोगी व कब्ज के रोगी भी इसे धारण कर सकते हैं। छह मुखी रुद्राक्ष। छह मुखी रुद्राक्ष विद्या, ज्ञान, बुद्धि और स्मरण शक्ति बढ़ाता है। इसके स्वामी कार्तिकेय जी हैं तथा इस पर मंगल ग्रह का भी आधिपत्य है।
सात मुखी रुद्राक्ष। सात मुखी रुद्राक्ष से धन संपत्ति कीर्ति प्राप्त होती है। इसकी माला बड़ी कठिनाई से मिलती है। इसको धारण करने से व्यापार और नौकरी में उन्नति होती है। सांस के रोगों में भी इससे फायदा मिलता है। सात मुखी रुद्राक्ष के अधिष्ठाती देवी स्वयं महालक्ष्मी हैं, तो यह धन वैभव भी इससे प्राप्त होता है। आठ मुखी रुद्राक्ष। आठ मुखी रुद्राक्ष के अधिष्ठाता देव श्री गणेश जी स्वयं हैं। आठ मुखी रुद्राक्ष विजयश्री दिलवाता है। इसको पहनने से रिद्धि सिद्धि प्राप्त हो जाती है और दुश्मनों की भी समाप्ति संभव हो जाती है। यह लंबी उम्र देता है। नौमुखी रुद्राक्ष। नौमुखी रुद्राक्ष को पहनने से सहनशीलता और साहस की वृद्धि होती है। किसी भी प्रकार का डर नहीं लगता, नई शक्ति प्राप्त होती है। नवरात्र के व्रत के समान फल प्राप्त होता है। स्त्री रोग से भी इससे बचाव मिलता है। दस मुखी रुद्राक्ष। दस मुखी रुद्राक्ष सभी ग्रहों को शांत करता है। समाज सेवा करने वालों के लिए यह वरदान साबित होता है। घर, दुकान आदि के वास्तु दोषों को भी समाप्त करता है। ग्यारह मुखी रुद्राक्ष के अधिपति स्वयं रुद्र हैं। इसके प्रभाव से सारी इंद्रियां सशक्त, भाषा, निर्भय जीवन प्राप्त होता है। यह व्यक्ति के अंदर से सभी तरीके की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त करने में मदद भी करता है। बारह मुखी रुद्राक्ष। बारह मुखी रुद्राक्ष को पहनने से सूर्य के समान व्यक्ति में चमक आ जाती है, चेहरे पर खुशी दिखने लगती है और वह नेता, प्रशासनिक और अधिकारी रूप में जाना जाता है। तेरह मुखी रुद्राक्ष। तेरह मुखी रुद्राक्ष सफलता दिलाने वाला, उन्नति, सब कामनाओं को सिद्ध देने वाला है। धन, यश और प्रतिष्ठा में वृद्धि करने वाला भी माना जाता है। यह इसके इष्ट देव स्वामी इंद्रदेव हैं। चौदह मुखी रुद्राक्ष। चौदह मुखी रुद्राक्ष अनमोल ईश्वरीय रत्न है। इसमें साक्षात देवमणि कहा जाता है इसे। इसके अधिपति स्वयं भगवान शिव और महाबली हनुमान जी हैं। धारणकर्ता को दुर्घटना से बचाव मिलता है और सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। पंद्रह मुखी रुद्राक्ष। यह रुद्राक्ष भगवान पशुपतिनाथ का स्वरूप है। हृदय रोग, मधुमेह, अस्थमा जैसे रोगों से यह रुद्राक्ष राहत देता है। यह रुद्राक्ष से व्यक्ति में अलग तरीके का तेज प्रकाशित होता है। सोलह मुखी रुद्राक्ष। यह भगवान शिव का महामृत्युंजय रूप है। इसे विजयी रुद्राक्ष भी कहा जाता है। शत्रु को पराजित करने के लिए यह रुद्राक्ष बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है। इसे धारण करने से यह कहा जाता है कि महामृत्युंजय के बराबर जो जाप होता है उसकी ताकत आ जाती है। सत्रह मुखी रुद्राक्ष। इसके अधिपति विश्व निर्माता विश्वकर्मा जी हैं। इसे धारण करने से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष प्राप्त होते हैं और यह सभी प्रकार के धन धान्य से भर देता है। अठारह मुखी रुद्राक्ष। यह भूमिदेव का प्रतीक है। इसे पहनने के बाद व्यवसाय, भूमि व्यवहार तथा अपार वैभव के रास्ते खुद ब खुद खुल जाते हैं।
और मधुमेह, लकवा जैसी बीमारी में भी यह बहुत फायदा करता है। उन्नीस मुखी रुद्राक्ष, यह भगवान नारायण का स्वरूप है। यह मणि शरीर के सारे चक्र खोल देता है, जिससे व्याधियों से मुक्ति मिलती है। नौकरी, व्यवसाय, शिक्षा के सारे अवरोध इसे धारण करने के बाद समाप्त हो जाते हैं। बीस मुखी रुद्राक्ष, बीस मुखी रुद्राक्ष के स्वयं इष्ट ब्रह्मा हैं। इसमें नौ ग्रह, आठ दिक्पाल और त्रिदेव की शक्तियां हैं, जिससे व्यक्ति बहुत ही तरीके की तरक्की को प्राप्त करता है और कभी भी जीवन में पीछे मुड़ के नहीं देखता। इक्कीस मुखी रुद्राक्ष, यह दुर्लभ रुद्राक्ष कुबेर का स्वरूप है। धारण करने वाले को जमीन, जायदाद, सुख और भौतिक इच्छाएं पूर्ण उसकी बहुत शीघ्र हो जाती हैं और वह व्यक्ति हर तरीके का सुख, चैन, शांति और मन की शक्तियों को प्राप्त करता है। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।